तेरह साल का लड़का, वजन अस्सी किलो, जब कुर्ता पहनकर बाहर निकलता तो बच्चे उसे सरपंच कहकर चिढ़ाते थे। कौन जानता था कि ये लड़का भारतीय एथलेटिक्स का मुखिया बन जाएगा। आप सभी को विभव देव शुक्ला का सादर प्रणाम। आप देख रहे हैं Daily Buzz India. Tokyo Olympic में भारत को स्वर्ण पदक दिलाने वाले Neeraj Chopra हमेशा से दूध और घी के शौकीन थे। वजन बढ़ रहा था, फिट रखने के लिए नीरज के चाचा उन्हें पानीपत के शिवाजी स्टेडियम लेकर गए। शायद ही किसी को अंदाजा हो कि क्रिकेट के बैट का दीवाना भाला फेंककर इतिहास रचेगा। तेरह साल की उम्र में नीरज ने पहली बार भाला फेंका था, वो भी तेईस मीटर तक। ये देखकर सब अचरज में पड़ गए थे। सालों अभ्यास करने वाले एथलीट भी इतनी दूरी तक भाला नहीं फेंक पाते थे। भाला फेंकने वाले नीरज की जिंदगी में भाले के और भी कई किस्से हैं। एक सामान्य किसान परिवार से आने वाले नीरज के लिए सात हजार रुपए का भाला भी बड़ी बात हुआ करती थी। एक दफा अभ्यास करते हुए उनका भाला यानी जैवलिन टूट गया। उसकी कीमत महज दो सौ रुपए थी। सीनियर खिलाड़ी नाराज हुए कि अब काम कैसे चलेगा। नीरज ने जवाब में कुछ नहीं कहा, लेकिन ठान जरूर लिया कि जैवलिन के साथ ही इतिहास रचना है। नतीजा ये निकला कि टोक्यो ओलंपिक में नीरज ने दूसरे प्रयास में सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर का थ्रो किया। इस थ्रो ने उन्हें मुकाबला भी जिता दिया। इस मुकाबले में दावेदारी रखने वाला एक और नाम था, जर्मनी के Johannes Vetter, जो फाइनल राउंड में भी नहीं पहुंच पाए थे और नौवें पायदान पर अपना कैंपेन खत्म किया। Neeraj Chopra की जीत के बाद Johannes Vetter का एक इंटरव्यू वायरल हो रहा है। इसमें उनका कहना था कि नीरज टोक्यो ओलंपिक में उनसे नहीं जीत पाएंगे। बाईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस के इंटरव्यू में Johannes Vetter ने कहा, नीरज ने इस साल दो बार बढ़िया थ्रो किया है, फिनलैंड में तो छियासी मीटर से भी ज्यादा का। अगर वो स्वस्थ हैं और अपनी तकनीक और सही शेप में हैं तो वो और ज्यादा दूर तक थ्रो कर सकते हैं, लेकिन उनका मुकाबला मुझसे है। मैं टोक्यो में नब्बे मीटर से भी लंबा थ्रो फेंकने की तैयारी कर रहा हूं, इसलिए उनके लिए मुझे हराना आसान नहीं होगा। ये दोनों ही एथलीट दो हज़ार अठारह में जर्मनी के ऑफेनबर्ग में एक साथ उतरे थे। तब नीरज अपने कोच वेर्नर डैनियल्स के साथ तीन महीने की स्टिंट पर थे। वेटर उस मुकाबले में पहले पायदान पर थे, जबकि नीरज को दूसरे पायदान से संतोष करना पड़ा था। दोनों ही थ्रोअर पिछले महीने फिनलैंड में हुए कार्टन गेम्स के दौरान भी टकराए थे। उस समय नीरज ने वेटर के साथ कार शेयर की थी। दोनों ने हेलसिंकी से कार्टन तक का लगभग चार घंटे का सफर साथ तय किया था और मुकाबले के लिए गए थे। वेटर पिछले कुछ समय से शानदार फॉर्म में थे। बीते चौबीस महीनों की बात की जाए तो वह इकलौते ऐसे थ्रोअर थे जिन्होंने नब्बे मीटर से ज्यादा तक थ्रो किया था। अफसोस, ओलंपिक के फाइनल में वो ये करिश्मा नहीं दोहरा पाए। वो कहते हैं ना कि कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस के बीच अंतर बेहद महीन होता है। साक्षात्कार में वेटर ने जो कहा वो क्या था, इतना हम सभी जान चुके हैं। वेटर बखूबी जानते थे कि नीरज की तकनीक और शैली कैसी थी, फिर भी उन्होंने दावा किया, लेकिन मैदान पर दावे नहीं प्रदर्शन काम आते हैं। नीरज ने शब्दों से नहीं बल्कि अपने प्रदर्शन और मेहनत से जवाब दिया।
उनके भाले ने देश को दसवां ओलंपिक स्वर्ण दिलाया है। अभी तक आठ स्वर्ण पदक हॉकी से आए हैं। इसके पहले दो हज़ार आठ बीजिंग ओलंपिक में अभिनव बिंद्रा ने निशानेबाजी में पहला व्यक्तिगत स्वर्ण पदक दिलाया था। सात पदकों के साथ ओलंपिक में भारत का यह सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन था। दो हज़ार बारह लंदन ओलंपिक में भारत को कुल छह पदक मिले थे। उम्मीद करते हैं आने वाले ओलंपिक्स में भारतीय खिलाड़ी और पदक लेकर आएं। तो कैसी लगी आपको हमारी ये खबर, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।